वेलकूम बच्चों मैं दुलार चंदास एक बार फिर से आप लोग की बीच परजेंट हूँ और आप सभी का स्वागत करता हूँ एक नए वीडियो के साथ और एक नए चप्टर के साथ चप्टर फाइव ये क्लास फाइव की इंगलिस बुक है मैं अपना कागजी नाव तेराता हूँ आप लोग यहां देख रहे हैं यह पोयम रविंदर नाथ टैगोर ने लिखे हैं और उनको हम लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं अमारे देश का नेशनल एंथम उन्ही ने लिखा है जनगना जिसको हम लोग 15 अगर्ष 26 जनवर डे बाई डे मतलब रोज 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 मैं अपना कागजी नाव तेराता हूँ वन बाई वन डाउन दा रनिंग स्टीम एक एक करके बहती हुई पानी की धारा में मैं उसको छोड़ते जाता हूँ और वह नीचे की और चला जाता है In big black letters I write my name on them and the name of the village where I live मैं उसमें काले अच्छों से बड़े बड़े अच्छों से मैं उसमें अपना नाम लिख देता हूँ और उसमें मैं अपने गाओं का भी नाम लिख देता हूँ जहांपे मैं रहता हूँ I hope that someone in some strange land will find them and know who I am ऐसा मैं उमीद करता हूँ कि किसी अंजान जगह में किसी अंजान बेक्ती को यह मिलेगा और उसे देखकर वह मुझे जान जाएगा I load my little boats with civilly flowers from our garden and hop मैं अपनी छोटी सी नाव में अपने बगीचे का civilly flower, civilly नाम का flower जो है उसमें load कर देता हूँ और मैं ऐसा उमीद करता हूँ कि यह आगे जाके किसी न किसी को मिलेगा That these blooms of the down will be carried safely to land in the right यह सारे फूल जो भोर में खिले हुए हैं वे सही जगह पे और सुरचित तरीके से उतार लिए जाएंगे यह पोयम यहाँ पे समाप्त हो जाती है इसमें कुछ question भी दिये हुए हैं आए हम लोग देखते हैं इसमें क्या questions दिये हुए हैं Chapter 5 का यह word meaning दिया हुआ है और इसमें आगे इसमें questions दिये हुए हैं यह दिखिए 1 number में answer these questions 2 number में सही गलत करने के लिए दिया गया है यहाँ पे जो गलत है उसको cross का निसान लगाना है इसमें उडेन गलत है, रेड गलत है, रिवर गलत है, टाउन, मार्केट, इनेमी और सनफलावर यह सारे गलत है जो कि यहाँ पे cross का निसान लगा हुआ है जिन बच्चों से मैंने यह बुक लिया है, उसमें पहले ही लगा हुआ था, और 3 number में यहाँ पे उन लोगों को भरवा दिया गया है, paper, stream, lake, village, land, civilly, boat, garden, इस सब भरा हुआ है, इसके आगे हम लोग देखते हैं, इसमें और कुछ questions दिये हुए है फोर नंबर में जैसे हम लोग देख रहे हैं, यहाँ पे मैच करने के लिए दिया गया है, paper के साथ, boat, paper boat, running stream, black letters, strange, land, civilly flower, इस तरह से इसका answer आएगा, और इसमें कुछ और भी दिये हुए है, तो आईए जो important question है, उसको मैं बना के दिखा देता है आप लोगों को, यह है question answer, answer these questions, when does the child float the boats, the child floats the paper boats every day, why does the child floats the boats, the child floats the boats in the running stream, what does the child load on the boat, the child loads civilly flowers on the boat, what does the child hope, the child hopes that someone in distant land will find them and know about him, from where does the child collect flowers, the child collects flowers from his garden, question number two में, जो वर्ड गलत है, उस पर क्रोस का निसान लगाने के लिए कहा गया है, यहां पर direct answer दिया हुआ है, जो वर्ड गलत है, यह उडें, रेड, रिवर, इस सारे वर्ड गलत है, इस पर आप क्रोस का निसान लगाएंगे, question number three में, fill in the blanks, वहां पर कहान के जिसा लिखा हुआ है, और उसमें जहां जहां पर blanks दिया हुआ है, serial number से, यहां पर answer मैंने दे दिया है, आप इसको देखके, उसमें भर सकते हैं, question number four में, match the following दिया गया है, match करने के लिए, तो यहां पर मैंने direct answer दिया हुआ है, आप question अपने book से देखकर, उसको match कर सकत हैं, इसके आगे और भी कुछ questions दिये हुए हैं, जो आप आसानी से बना सकते हैं, उसे बनाने में आपको किसी भी तरह की समस्या होते हैं, ता आप हमें comment कीजिए, मैं उसका भी answer आपको बना के दूँगा, यहां पर chapter five पुरी तरह समाप्त हो जाती है, आप लोगों को हमार इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, हमारे साथ लगातार बने रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, और अपने दोस्तों के साथ सेर करें, अगले चेप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे, तो आई हम लोग अगले वीडि बोगने बता है